Hello students, welcome to competition roof channel. Students, जैसा कि आप सभी जानते ही हैं कि KVS PGT TGT की भर्ती आपके सामने सितंबर में कभी भी देखने को मिलती है और मैं हमेशा आपका साथ उस भर्ती में देती हूँ हिंदी माध्यम से, हिंदी साहित्य से। तो उसी पर्पज़ से आज ये वीडियो मैं बना रही हूँ। पहला वीडियो Class 11th की NCERT से मैं लेकर आई हूँ। बच्चों, आपको पता ही होगा लास्ट ईयर जो आपका पाठ्यक्रम था पूरा NCERT बेस था। तो NCERT को पढ़े बिना आप pgt परीक्षा हो या tgt परीक्षा हो, आप उसे पास नहीं कर सकते। तो आज हम बच्चों, आप भी आज मेरे साथ से ही पहला भाग अपना आरोह पुस्तक है ये, आरोह भाग एक। चाहे तो आप ये NCERT खरीद भी सकते हो, अगर आप खरीदने की कंडीशन में नहीं हो तो मैं हर पाठ की पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उपलब्ध करवा दूंगी। लेकिन इन सब चीज़ों के साथ साथ महत्वपूर्ण है कि आप पूरे पाठ की एक एक लाइन, एक एक पंक्ति ध्यानपूर्वक पढ़ें, क्योंकि पिछले साल हमने जो पेपर को ऑब्जर्व किया है, चाहे वो एलडी का एग्ज़ाम हो या वो डायरेक्ट भर्ती का एग्ज़ाम हो, दोनों में पाठ के अंदर से भी क्वेश्चन दिए गए थे। तो लेट ना करते वीडियो को शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले जीवन में साहित्य का स्थान से संबंधित एक यहाँ पे पंक्ति लिखी गई है। साहित्य वह जादू की लकड़ी है जो पशुओं में, ईंट पत्थरों में, पेड़ पौधों में भी विश्व की आत्मा का दर्शन करा देती है। तो आपको जो पिक्चर दिख रहा होगा विद्यार्थियों, ये munshipremchandstories जी का पिक्चर है। इनका मूल नाम धनपत राय। इनका जो जन्म हुआ है वो लमही गांव उत्तर प्रदेश में सन 1880 में हुआ है। तो प्रश्न यहाँ से कई बार आते हैं, कैसे आते हैं, जैसे ये उपन्यास दे दिए हैं तो आपको इनके सभी उपन्यासों के नाम कम से कम पता होना चाहिए। जैसे सेवा सदन, प्रेम आश्रम, रंगभूमि, निर्मला, कायाकल्प, गबन, कर्मभूमि, गोदान। ठीक है, सोजे वतन, मानसरोवर आठ खंडों में, गुप्त धन, ये इनका क्या है, कहानी संग्रह है। करबला, संग्राम, प्रेम की देवी, ये इनके क्या है, नाटक हैं। कुछ विचार और विविध प्रसंग, ये पिछली बार पूछ भी लिया था एलडी के एग्जाम में। तो वि-, कुछ विचार और विविध प्रसंग इनके निबंध संग्रह हैं। इनकी जो मृत्यु हुई है वो सन 1936 में हुई है। बाकी आप इसको पढ़ लीजिएगा पीडीएफ से विद्यार्थियों। मैं जो शुरू करने जा रही हूँ, मैं शुरू करने जा रही हूँ आज का पाठ, जो कि कहानी के रूप में है, नमक का दारोगा। ये जो कहानी है नमक का दारोगा आ, का बहुचर्चित कहानी है इनकी, और सन 1914 में इसका पहला प्रकाशन आया था। और ये जो नमक का दारोगा कहानी है, ये आदर्शों उन्मुख यथार्थवाद, यथार्थवाद से प्रारंभ होती है और जो अंत इसका होता है वो आदर्श की तरफ उन्मुख हो जाता है, आदर्श पे यानी समाप्त होता है, उसके उदाहरण के रूप में देखी जा सकती है। इस कहानी का जो मूल थीम है, धन के ऊपर धर्म की जीत है।
ठीक है, धन और धर्म को हम क्रमशः सदवृत्ति और असदवृत्ति, बुराई और अच्छाई, सत्य और असत्य इत्यादि भी कहते हैं। तो पढ़ते हैं इसमें कौन कौन से पात्र हैं, क्या क्या चरित्र इसमें दिया गया है। तो पाठ को शुरू करते हैं, क्योंकि पाठ की हर पंक्ति को पढ़ना, इसमें कौन कौन से पात्र आए और विद्यार्थियों अंत में पाठ के पीछे जो प्रश्न दिए गए हैं वो सभी प्रश्न आप लोगों को एक बार हल जरूर करने हैं, क्योंकि आप जब तक अपने दिमाग से मेंटली कसरत नहीं करोगे तब तक आपको कोई भी कितना अच्छा पढ़ा ले आपका सिलेक्शन नहीं हो सकता। यदि आपको सिलेक्शन लेना है तो सबसे पहले पाठ को बहुत अच्छे से पढ़े, गहराई से पढ़े। मैं प्रयास करूंगी अच्छी वीडियो देने का, लेकिन आप भी अपनी मेहनत, अपना सेल्फ स्टडी अपनी जारी रखें। चलिए शुरू कर लेते हैं। जब नमक नाम का नया विभाग बना और ईश्वर प्रदत्त वस्तु के व्यवहार करने का निषेध हो गया तो लोग चोरी छिपे इसका व्यापार करने लगे। अनेक प्रकार के छल प्रपंचों का सूत्रपात हुआ। कोई घूस से काम निकालता था तो कोई चालाकी से। अधिकारियों के पो बारह थे। पो बारह होना एक मुहावरा भी है। पटवारगिरी का सर्वसम्मानित पद छोड़ छोड़कर ये लोग इस विभाग की बरकंदाजी करते थे। एक यहाँ पे पहले शब्द अर्थ देख लेते हैं। बरकंदाजी का अर्थ क्या है? बरकंदाजी जो शब्द है ये उर्दू शब्द है। कभी-कभी ऐसे शब्द भी पूछ लिए जाते हैं कि आ, कौन सा शब्द उर्दू है, कौन सा शब्द हिंदी है, तो इस तरीके के शब्द भी रहते हैं। प्रश्नों की जो बात कर रही थी बच्चों में, ये वाले प्रश्नों की बात कर रही थी जो पीछे दिए जाते हैं। चलिए पहले एक बार अर्थ देख लेते हैं। बरकंदाजी बंदूक लेकर चलने वाला सिपाही या चौकीदार। सदाव्रत हमेशा अन्न बांटने का व्रत करने वाला। मुख्तार कलेक्ट्री में वकील से कम दर्जे का वकील। अलौकिक दिखाई न देने वाला। कातर होता है परेशान या दुखी। अमले मतलब कर्मचारी मंडल या नौकर चाकर। अर्दली या ओडली किसी बड़े अफसर के साथ रहने वाला खास चपरासी। तजवीज मतलब राय या निर्णय। अकारथ मतलब व्यर्थ और पछइये मतलब पश्चिमी। तो ये ध्यान रखना है विद्यार्थियों। थोड़े कभी-कभी शब्दों के अर्थ भी पूछ लिए जाते हैं, तो हमें कोई चीज़ नहीं छोड़नी है। इस साल 24 में आपको अपना सिलेक्शन यदि लेना है तो हर चीज़ को पहले से ही लेकर चलिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके दारोगा पद के लिए तो वकीलों का भी जी ललचाता था। वह यह वह समय था जब अंग्रेजी शिक्षा और ईसाई मत को लोग एक ही वस्तु समझते थे। फारसी का प्राबल्य था। प्रेम की कथाएं और श्रृंगार रस के काव्य पढ़कर फारसिंदा लोग सर्वोच्च पदों पर नियुक्त हो जाया करते थे। मुंशी वंशीधर भी जुलेखा की विरह कथा समाप्त करके मजनू और फरहाद के प्रेम वृत्तांत को नल और नील की लड़ाई और अमेरिका के आविष्कार से अधिक महत्व की बातें समझते हुए रोजगार की खोज में निकले। एक पात्र आया विद्यार्थियों यहाँ पे मुंशी वंशीधर, ठीक है।
उनके पिता एक अनुभवी पुरुष थे, समझाने लगे, बेटा घर की दुर्दशा देख, ऋण के बोझ से दबे हुए हैं, लड़कियां हैं वह घास फूस की तरह बढ़ती चली जाती है। यहाँ एक प्रश्न है कि यहाँ पर समाज की किस दशा का वर्णन किया गया है, ये आप लोगों को सोचना है। मैं कगारे पर का वृक्ष हो, हो चुका हूँ। कगारे पर का वृक्ष अर्थात मैं अत्यंत वृद्ध हो चुका हूँ, न मालूम कब गिर पड़ूँ। अब तुम ही घर के मालिक मुख्तार हो, नौकरी में ओहदे की ओर ध्यान मत देना। यहाँ पर मुंशी, वृद्ध मुंशी जी एक बात बोलते हैं कि नौकरी में ओहदे का ध्यान मत देना, पद चाहे जो भी हो, तो तुम ही पीर का मजार हो। निगाह चढ़ावे और चादर पर रखनी चाहिए। ये सीधे सीधे भ्रष्टाचार की ओर, रिश्वतखोरी की ओर ध्यान दे रहे हैं कि ऊपर की जो आमदनी हो इस विभाग में तुम्हें सिर्फ उस पर ध्यान देना है। ऐसा काम ढूंढना जहाँ कुछ ऊपरी आय हो। मासिक वेतन तो पूर्णमासी का चांद होता है। ये एक मुहावरा भी है, पूर्णमासी का चांद होना, जो एक महीने में एक ही बार दिखाई देगा, जो एक दिन दिखाई देता है और घटते घटते लुप्त हो जाता है। ऊपरी आय बहता हुआ सोर्स है। तो यहाँ पे वृद्ध मुंशी जी क्या बोल रहे हैं, जो ऊपर की कमाई है वो क्या है, बहता हुआ सोर्स है, जो हमेशा व्यक्ति की प्यास बुझाती रहती है। तो यहाँ पे वृद्ध मुंशी जी किसका बच्चों, ये मैं नया ऐप ट्राई कर रही हूँ बच्चों, तो इस वजह से थोड़ी सी समस्या आ रही है मुझे। जिससे सदैव प्यास बुझती है। वेतन मनुष्य देता है, इसी में, इसी से उसमें वृद्धि नहीं होती। ऊपरी आमदनी ईश्वर देता है, इसी से उसकी बरकत होती है। तो आप सभी देख सकते हैं कि मुंशी, जो वृद्ध मुंशी जी हैं, उनकी क्या सोच है ऊपर की कमाई के लिए, अर्थात जो रिश्वतखोरी की कमाई है उसके लिए। तुम स्वयं विद्वान हो, तुम्हें क्या समझाऊं, इस विषय में विवेक की बड़ी आवश्यकता है। मनुष्य को देखो, उसकी आवश्यकता को देखो और अवसर को देखो। इसके उपरांत जो उचित समझो करो। गरज वाले आदमी के साथ कठोरता करने में लाभ ही लाभ है, लेकिन बेग अर्थात यदि तुम्हें किसी के साथ गरज है, कोई काम है, तो आप उसके साथ मतलब कठोरता ना भी करो तो चलेगा, लेकिन बेगरज को दाम पर पाना जरा कठिन है। इन बातों को निगाह में बांध लो, यह मेरी जन्म भर की कमाई है। इस उपदेश के बाद पिताजी ने आशीर्वाद दिया। वंशीधर आज्ञाकारी पुत्र थे, ये बातें ध्यान से सुनी और तब घर से चल पड़े। इस विस्तृत संसार में उनके लिए धैर्य अपना मित्र, बुद्धि अपनी पथ प्रदर्शक और आत्मलंबन ही अपना सहायक था। आप देखेंगे यहाँ पे मुंशी जी के, वृद्ध मुंशी जी के बेटे थे वंशीधर, दूसरे पात्र आ गए। तो उनका लिए क्या है, धैर्य उनका मित्र है, बुद्धि उनकी पथ प्रदर्शक है और जो उनका स्वाभिमान है वो उनका सहायक था। लेकिन अच्छे शकुन से चले थे। जाते ही समय नमक विभाग के दारोगा पद पर प्रतिष्ठित हो गए। वेतन अच्छा और ऊपरी आय का तो ठिकाना ही ना था। वृद्ध मुंशी जी का सुख संवाद मिला तो फूले न समाये। महाजन कुछ नरम पड़े, कलवार की आशलता लहलाई, पड़ोसियों के हृदय में शूल उठने लगे।
जाड़े के दिन थे और रात का समय। नमक के सिपाही चौकीदार नशे में मस्त थे। मुंशी वंशीधर को यहाँ आए अभी छः महीने से अधिक न हुए थे। कभी कभी ये प्रश्न पूछ लेता है कि मुंशी वंशीधर की जो है वो कितने आ, समय की पोस्टिंग रही थी, तो छः महीने की। लेकिन इस थोड़े समय में ही अपनी कार्यकुशलता और उत्तम आचार से अफसरों को मोहित कर लिया। अफसर लोग उन पर बहुत विश्वास करने लगे। नमक के दफ्तर से एक मील पूर्व की ओर जमुना बहती थी। तो यहाँ से ये प्रश्न भी बन सकता है विद्यार्थियों कि जहाँ पर मुंशी वंशीधर का ऑफिस ऑफिस था, कितने मील दूरी पर यमुना, जमुना को बोलते हैं यमुना नदी बहती थी, तो एक मील दूरी पर उस पर नावों का एक पुल बना हुआ था। दारोगा जी किवाड़ बंद किए मीठी नींद में सो रहे थे। अचानक आंख खुली तो नदी के प्रवाह की जगह गाड़ियों की गड़गड़ाहट और मल्लाहों का कोलाहल सुनाई दिया। उठ बैठे। इतनी रात गए गाड़ियां क्यों नदी के पार जाती हैं? अवश्य कुछ न कुछ गोलमाल है। तर्क ने भ्रम को पुष्ट किया। वर्दी पहनी, तमचा जेब में रखा और बात की बात में घोड़ा बढ़ाए हुए पुल पर आ पहुंचे। गाड़ियों की एक लंबी कतार पुल के पार जाती दिखी। डांट कर पूछा, किसकी गाड़ियां हैं? आप ये पिक्चर भी देख सकते हैं कि किस प्रकार से यमुना नदी को पार करते हुए गाड़ियां निकल रही हैं। तब यहाँ पर ये दारोगा जी अपनी जो ड्रेस पहने हुए हैं यहाँ पर आते हैं। अर्थात कौन है दारोगा जी? वंशीधर। ये भी ध्यान रखना है विद्यार्थियों, ठीक है। थोड़ी देर तक सन्नाटा रहा। आदमियों में कुछ कानाफूसी हुई। तब आगे वाले ने कहा, पंडित अलोपदीन की। कौन पंडित अलोपीदीन? दातागंज के। मुंशी वंशीधर चौंके। पंडित अलोपीदीन इस इलाके से के सबसे प्रतिष्ठित जमींदार थे। तो आपसे ये भी प्रश्न आ जाता है, अलोपीदीन कौन थे? तो इस इलाके के सबसे प्रतिष्ठित जमींदार थे। लाखों रुपए का लेन देन करते थे। इधर छोटे से बड़े कौन ऐसे थे जो उनके ऋणी ना हो। व्यापार भी लंबा चौड़ा था। बड़े चलते पुर्जे आदमी थे। अंग्रेज अफसर उनके इलाके में शिकार खेलने आते और इनके उनके मेहमान होते। बारह मास सदाव्रत चलता था। यह हमने सदाव्रत का पढ़ा था कि उनके यहाँ पे खाना पीना खूब चलता रहता था। मुंशी जी ने पूछा, गाड़ियाँ कहाँ जाएंगी? उत्तर मिला, कानपुर। लेकिन इस प्रश्न पर कि इनमें क्या है, सन्नाटा छा गया। दारोगा साहब का संदेह और भी बढ़ा। कुछ देर तक उत्तर की बाट देकर वह जोर से बोले, क्या तुम सब गूंगे हो गए हो? हम पूछते हैं इनमें क्या लदा है। जब इस बार भी कोई उत्तर ना मिला तो उन्होंने घोड़े की एक गाड़ी से मिलाकर बोरे को टटोला। भ्रम दूर हो गया, यह नमक के ढेले थे। पंडित अलोपीदीन अपने सजीले र, अपने सजीले रथ पर सवार कुछ सोते कुछ जागते चले आते थे। अचानक कई गाड़ी वालों ने घबराए हुए आकर जगाया और बोले, महाराज, दारोगा ने गाड़ियां रोक दी है और घाट पर खड़े आपको बुलाते हैं।
पंडित अलोपीदीन का लक्ष्मी जी पर अखंड विश्वास था। लक्ष्मी जी का अर्थात पैसे पर इनका पूर्ण विश्वास था। वह कहा करते थे कि संसार का तो कहना ही क्या, स्वर्ग में भी लक्ष्मी का राज्य है। उनका यह कहना यथार्थ ही था। न्याय और नीति सब लक्ष्मी के ही खिलौने हैं, इन्हें वह जैसे चाहती है वैसे नचाती है। ये पंक्ति कभी कभी आ जाती है कि किस कंटेक्स्ट में कही गई है। न्याय और नीति सब लक्ष्मी के खिलौने हैं, अर्थात जो जहाँ पैसा होता है न्याय भी उसके पक्ष में झुक जाता है, चाहे उस व्यक्ति वो न्याय के लायक हो या ना हो। विद्यार्थियों, ये बात कभी-कभी पूछ ली जाती है और वर्तमान में ये आप देखेंगे कलयुग में तो और भी ज़्यादा सही सिद्ध हो रही है, है ना। लेटे ही लेटे गर्व से बोले, चलो हम आते हैं। यह कहकर पंडित जी ने बड़ी निश्चिंता से पान के बीड़े लगाकर खाए। फिर लिहाफ ओढ़े हुए दारोगा के पास आकर बोले, बाबूजी आशीर्वाद कहिए, हमसे ऐसा कौन सा अपराध हुआ कि गाड़ियां रोक दी गई? हम ब्राह्मणों पर तो आपकी कृपा दृष्टि रहनी चाहिए। वंशीधर रुखाई से बोले, सरकारी हुक्म। पंडित अलोपीदीन ने हंसकर कहा, हम सरकारी हुक्म को नहीं मानते और न ही सरकार को। आप देखते हो विद्यार्थियों की पंडित अलोपीदीन किस प्रकार से चाटुकारिता यहाँ पर मुंशी जी की कर रहे हैं, है ना, और कैसे अपने आप को ब्राह्मण बताकर अपने जो गलत काम है उसको छिपाने का प्रयास कर रहे हैं। हमारे सरकार तो आप हैं, हमारा और आपका तो घर का मामला है, हम कभी आपसे बाहर हो सकते हैं क्या? आपने व्यर्थ का कष्ट उठाया, यह हो ही नहीं सकता कि इधर से जाएं और इस घाट के देवता को भेंट न चढ़ाएं। तो यहाँ पर भेंट चढ़ाने का मतलब है कि आपको, हम आपको जो पैसा चाहिएगा हम आपको वो पैसा दे देंगे। मैं तो आपकी सेवा में स्वयं ही आ रहा था। वंशीधर पर ऐश्वर्य की मोहिनी वंशी का कुछ प्रभाव न पड़ा। ईमानदारी की नई उमंग थी। कड़क कर बोले, हम उन नमक हरामों में नहीं हैं जो कौड़ियों पर अपना ईमान बेचते फिरते हैं। आप इस समय हिरासत में हैं, आपका कायदे के अनुसार चालान होगा। बस मुझे अधिक बातों की फुर्सत नहीं है। जमादार बदलू सिंह, तुम इन्हें हिरासत में ले लो, मैं हुक्म देता हूँ। पंडित अलोपीदीन स्तंभित स्तंभित हो गए। स्तंभित मतलब हैरान। गाड़ी वालों में हलचल मच गई। पंडित जी के जीवन में कदाचित, कदाचित मतलब ये अभी तक पहला ही अवसर था, कभी से लेकर जब से वो अपना यहाँ पर नमक लेकर अपना कारोबार कर रहे थे। पंडित जी की ऐसी कठोर बातें सुननी पड़ी। बदलू सिंह आगे बढ़ा, किंतु रोब के मारे यह साहस न हुआ कि उनका हाथ पकड़ सकें। पंडित जी ने धर्म को धन का ऐसा निरादर करते कभी ना देखा। आप यहाँ देखेंगे पहली बार ऐसा हुआ है कि इतना ज़्यादा पैसों का अच्छा ऑफर मिलने के बाद भी वंशीधर ने उस पैसों के ऑफर को ठुकरा दिया और सामने से बोला कि आप गलत कर रहे हो, नमक का व्यापार करना गलत है और आपको इसकी, इसका दंड मिलेगा।
विचार किया, यह अभी उद्दंड लड़का है। उद्दंड मतलब ढीठ, मोह माया के जाल में अभी नहीं पड़ा है, अलहड़ है, झिझकता है। बहुत दीन भाव से बोले, बाबू साहब ऐसा ना कीजिए, हम मिट जाएंगे, इज्जत धूल में मिल जाएगी। हमारा अपमान करने से आपके हाथ क्या आएगा? हम किसी तरह आपसे बाहर थोड़े ही हैं। वंशीधर ने कठोर स्वर में कहा, हम ऐसी बातें नहीं सुनना चाहते। अलोपीदीन ने जिस सहारे को चट्टान समझ रखा था वह पैरों के नीचे से खिसकता हुआ मालूम हुआ। स्वाभिमान और धन ऐश्वर्या को कड़ी चोट पहुंची। आप देख सकते हैं कि जो एक ईमानदार व्यक्ति होता है उसके सामने कितना भी धन और आप कितना भी ऐशो आराम की ज़िंदगी दिखा दे, लेकिन यदि वो व्यक्ति सच्चा ईमानदार है तो ये सब बातें उनके लिए मायने नहीं रखती। और यहाँ पर पंडित अलोपीदीन का आप देखेंगे धन का जो उनके अंदर घमंड भरा हुआ था वो चूर चूर होने लगा, किंतु अभी तक धन का सांख्यिक शक्ति का पूरा भरोसा था। अपने मुख्तार से बोला, लाला जी एक हजार के नोट बाबू साहब को भेंट करो, आप इस समय भूखे सिंह हो रहे हो, अर्थात भूखे शेर हो रहे हो। वंशीधर ने गर्म होकर कहा, एक हजार नहीं एक लाख भी मुझे सच्चे मार्ग से नहीं हटा सकते। धर्म का इस बुद्धिहीन दृढ़ता एवं देव दुर्लभ त्याग पर मन बहुत झुंझलाया। अब दोनों शक्तियों में संग्राम होने लगा कि कौन कौन सी दो शक्तियां थी यहाँ पे, धर्म और धन, दोनों के बीच में एक तरफ धर्म कहता है कि आप ईमानदार रहो और दूसरी तरफ जो धन होता है वो व्यक्ति को अपनी ओर आकर्षित करता रहता है। तो दोनों में संग्राम चल रहा है। धन का प्रतीक यहाँ पर कौन है? पंडित अलोपीदीन है। और धर्म का प्रतीक यहाँ पर कौन है? ईमानदार वंशीधर हैं। या हम कह सकते हैं समाज के भ्रष्टाचार लोगों के बीच में एक ईमानदार व्यक्ति का प्रतीक कौन है यहाँ पे? मुंशीधर जी हैं, ठीक है, वंशीधर हैं। और भ्रष्टाचार का प्रतीक कौन है? जो भ्रष्टाचार को बढ़ावा देते हैं वो वंशीधर के पिता हैं और साथ ही साथ पंडित अलोपीदीन हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो अधन ने उछल उछल कर आक्रमण करने शुरू किए। एक से पाँच, पाँच से दस, दस से पंद्रह और पंद्रह से बीस हजार तक नौबत पहुंची। किंतु धर्म अलौकिक वीरता के साथ इस बहुसंख्यक सेना के सम्मुख अकेला पर्वत की भांति अटल अविचलित खड़ा रहा। अलोपीदीन निराश होकर बोले, अब इससे अधिक मेरा साहस नहीं है, आगे आपको अधिकार है। वंशीधर ने अपने जमादार को ललकारा, बदलू सिंह मन में दारोगा जी को गालियां देता हुआ पंडित अलोपीदीन की ओर बढ़ा। आप देखेंगे समय भी कैसा है कि बदलू सिंह भी गालियां किसे दे रहा है? वंशीधर को दे रहा है, ईमानदार व्यक्ति को दे रहा है। और अलोपीदीन वो उनके पद के प्रभाव में आकर पंडित अलोपीदीन को कैद करने के लिए जाता है, हथकड़ियां लगाने के लिए जाता है। पंडित घबराकर दो तीन कदम पीछे हट गए। अत्यंत दीनता से बोले, बाबू साहब ईश्वर के लिए मुझ पर दया कीजिए, मैं पच्चीस हजार पर निपटारा करने को तैयार हूँ। असंभव बात, तीस हजार पर किसी तरह भी संभव नहीं। क्या चालीस हजार पर भी नहीं? चालीस हजार नहीं, चालीस लाख पर भी असंभव है। बदलू सिंह, इस आदमी को अभी हिरासत में ले लो, अब मैं एक शब्द भी नहीं सुनना चाहता। धर्म ने धन को पैरों तले कुचल डाला। अलोपीदीन ने एक हष्ट पुष्ट मनुष्य को हथकड़ियां लिए हुए अपनी तरफ आते देखा।
चारों ओर निराश और कातर दृष्टि से देखने लगे। कातर दृष्टि से किसे देखने लगे? पंडित अलोपोदीन को नहीं, क्योंकि पंडित अलोपोदीन तो न जाने कितने लोगों का काम कर रहे थे, बल्कि एक ईमानदार व्यक्ति को लोग बड़ी हे दृष्टि से देखने लगे। इसके बाद एकाएक मूर्छित होकर गिर पड़े। दुनिया सोती थी पर दुनिया की जीभ जागती थी, ये एक मुहावरा भी है। अर्थात मन ही मन लोगों के अंदर वो बातें कि पंडित अलोपोदीन पकड़े गए, पंडित अलोपोदीन का कारोबार बंद हो गया, ये बातें चारों ओर फैल गई। सवेरे देखिए तो बालक वृद्ध सबके मुंह से यही बात सुनाई देती थी। जिसे देखिए वही पंडित जी के इस व्यवहार पर टीका टिप्पणी कर रहा था। निंदा की बौछारें हो रही थी, मानो संसार से अब पापी का पाप कट गया। पानी को दूध के नाम से बेचने वाला ग्वाला, कल्पित रोज रोज नामचे भरने वाला अधिकारी वर्ग, रेल में बिना टिकट सफर करने वाले बाबू लोग, जाली दस्तावेज बनाने वाले सेठ और साहूकार, ये सब कौन है? सारे के सारे वो लोग हैं जो कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार को, रिश्वतखोरी को बढ़ावा देते हैं। ठीक है, तो आपसे कोई पत्र के बारे में आप यहाँ से पूछा जा सकता है। यह सब के सब देवताओं की बात ही गर्दनें चला रहे थे, क्योंकि इन सब का कारोबार भी मुसीबत में आने वाला था बच्चों। ये आपको समझने वाली बात, अगर ऐसा ईमानदार एक एक सिपाही हो जाए तो कोई इस देश में भ्रष्टाचार कर ही नहीं सकता। जब दूसरे दिन पंडित अलोपीदीन अभियुक्त होकर कांस्टेबलों के साथ हाथों में हथकड़ियां, हृदय में गलानी और शोभ भरे लज्जा से गर्दन झुकाए अदालत की तरफ चले तो सारे शहर में हलचल मच गई। मेलों में कदाचित आंखें इतनी व्यग्र न होती होंगी, भीड़ के मारे छत और दीवार में दीवार में कोई भेद ना रहा। छत और दीवार में भेद ना रहना अर्थात इतनी ज़्यादा भीड़ उनको देखने के लिए उमड़ पड़ी कि लोगों को लगा ये क्या हो गया। किंतु अदालत में पहुंचने की देर थी। पंडित अलोपोदीन इस अगाध वन के सिंह थे। अधिकारी वर्ग उनके भक्त, अमले उनके सेवक, वकील मुख्तार उनके आज्ञा पालक और अर्दली चपरासी और चौकीदार तो उनके बिना माल के गुलाम थे। उन्हें देखते ही लोग चारों तरफ से दौड़े। सभी लोग विस्मित हो रहे थे, इसलिए नहीं कि अलोपीदीन ने क्यों यह कर्म किया, बल्कि इसलिए कि वह कानून के पंजे में कैसे आए। ऐसा मनुष्य जिसके पास असाध्य साधन करने वाला धन और अनन्य वाचलता हो, वह क्यों कानून के पंजे में आए। प्रत्येक मनुष्य उनसे सहानुभूति प्रकट कर रहा था। बड़ी तत्परता से इस आक्रमण को रोकने के निमित्त वकीलों की एक सेना तैयार की गई। न्याय के मैदान में धर्म और धन में युद्ध ठन गया। वंशीदार चुपचाप खड़ा था। उसके पास सत्य के सिवा कोई बल ना था, न स्पष्ट भाषण के अतिरिक्त कोई शस्त्र। गवाह थे किंतु लोभ से ढावा डाल, वो भी पता नहीं था कि कब वो पंडित अलोपीदीन की तरफ हो जाएं। यहाँ तक कि मुंशी जी को न्याय भी अपनी ओर से कुछ खिंचा हुआ दिख पड़ता है। वह न्याय का दरबार था, परंतु उसके कर्मचारियों पर पक्षपात का नशा छाया हुआ था। किंतु पक्षपात और न्याय न्याय का क्या मेल? जहाँ पक्षपात हो वहाँ न्याय की कल्पना भी नहीं की जा सकती।
अर्थात समझ गए ना सभी बच्चों, जब पक्षपात ही हो गया तो न्याय किस बात का हुआ, है ना। मुकदमा शीघ्र ही समाप्त हो गया। डिप्टी मजिस्ट्रेट ने अपनी तजवीज़ में लिखा, पंडित अलोपीदीन के विरुद्ध दिए गए प्रमाण निर्मूल और भ्रमात्मक हैं। वह एक बड़े भारी आदमी हैं, यह बात कल्पना के बाहर है। उन्होंने थोड़े लाभ के लिए ऐसा दुस्साहस किया है। यद्यपि नमक के दरोगा मुंशी वंशीधर का अधिक दोष नहीं है, लेकिन यह बड़े खेद की बात है कि उसकी उद्दंडता और विचारहीनता के कारण भले मानुस को कष्ट झेलना पड़ा। आप देख सकते हो यहाँ किस प्रकार से ईमानदार व्यक्ति के ऊपर ही आरोप आ गया और जो भ्रष्टाचारी था वो साफ साफ बिना प्रमाणों के बच गया। किंतु नमक से मुकदमे की बढ़ी हुई नमक हलाली ने उनके विवेक और बुद्धि को भ्रष्ट कर दिया। भविष्य में उसे होशियार रहना चाहिए। वकीलों ने यह फैसला सुना और उछल पड़े। पंडित अलोपीदीन मुस्कुराते हुए बाहर निकले। स्वजन बांधवों ने रुपए की लूट की। उदारता का सागर उमड़ पड़ा। उसकी लहरों ने अदालत की नींव तक हिला दी। जब वंशीधर बाहर निकले तो चारों ओर से उनके ऊपर व्यंग बाणों की वर्षा होने लगी। तो आप देख सकते हैं जो एक ईमानदार व्यक्ति होता है उसको कितना ज़्यादा कष्ट इस समाज में झेलना पड़ता है। यहाँ तक कि व्यंग जो ताने होते हैं वो भी दुनिया के सुनने पड़ते हैं। चपरासियों ने झुक झुक कर सलाम किए, किंतु इस समय एक एक कटु वाक्य, एक एक संकेत उसकी गर्व अग्नि को प्रज्वलित कर रहा था। कदाचित इस मुकदमे में सफल होकर वह इस तरह अकड़ते हुए न चलते। आज उन्हें संसार का एक खेदजनक विचित्र अनुभव हुआ। न्याय और विद्वता, लंबी चौड़ी उपाधियां, बड़ी बड़ी दाढ़ियां और ढीले चोंगे एक भी सच्चे आदर के पात्र नहीं हैं। वंशीधर ने धन से बैर मोल लिया था, उसका मूल्य चुकाना अनिवार्य था। कठिनता से एक सप्ताह बीता होगा कि मोतली का परवाना आ गया। कार्यपरायणता का दंड मिला। बेचारे भग्न हृदय शोक और खेद से व्यथित घर को चले। मोतली मतलब उनका सस्पेंशन लेटर भी आ गया। बूढ़े मुंशी जी तो पहले से ही कुड़बुड़ा रहे थे कि चलते, बूढ़े मुंशी जी अर्थात वंशीधर के पिता, चलते चलते लड़के को समझाया था, लेकिन इसने एक ना मानी। सब मनमानी करता है, हम तो कलवार और कसाई के तगादे सहे, बुढ़ापे में भगत बनकर बैठे और वहाँ बस वही सूखी तनख्वाह। हमने भी तो नौकरी की है और कोई ओहदे ओहदेदार भी नहीं थी, लेकिन काम किया, दिल खोल कर किया और आप ईमानदार बनने चले हैं। घर में चाहे अंधेरा हो, मस्जिद में अवश्य दिया जलाएँगे। खेद ऐसी समझ पर। ये अपने पुत्र को आप देखेंगे, जब बेटा ईमानदार हो लेकिन पिता यहाँ पर ईमानदार नहीं था, फिर भी अपने बेटे को वह ईमानदार होने पर उनको ताने दे रहा है। तो आप देखेंगे ईमानदारी वंशीधर जी में किस, किस हद तक भरी हुई होगी। घर में भी उनको ईमानदारी के ताने मिल रहे हैं और बाहर भी मिल रहे हैं, फिर भी ये अपनी ईमानदारी नहीं छोड़ रहे हैं। और बूढ़े पिताजी ने समाचार सुना तो सिर पीट लिया, बोले जी चाहता है कि तुम्हारा और अपना सिर फोड़ लूं। बहुत देर तक पछता पछता कर हाथ मलते रहे। क्रोध में कुछ कठोर बातें भी कही और यदि वंशीधर वहां से टल न जाते तो अवश्य ही क्रोध विकट रूप धारण कर लेता। वृद्धा माता को भी दुख हुआ। जगन्नाथ और रामेश्वर यात्रा की कामनाएं। यहाँ पर ये पूछ सकता आप लोगों से, जगन्नाथ और रामेश्वर की यात्रा करने की किसकी कामना थी? वंशीधर की माता जी की।
पत्नी ने तो कई दिनों तक सीधे मुँह बात भी ना की। इस प्रकार एक सप्ताह बीत गया। संध्या का समय था। बूढ़े मुंशी जी बैठे राम राम की माला जप रहे थे। इसी समय उनके द्वार पर सजा हुआ रथ आकर रुका। हरे और गुलाबी पर्दे, पछैये बैलों की जोड़ी, उनकी गर्दनों में नीले धागे, सींगे पीतल से जड़ी जड़ी हुई। कई नौकर लाठियाँ कंधों पर रखे साथ थे। मुंशी जी अगवानी को दौड़े। देखा तो पंडित अलोपीदीन है। झुककर दंडवत की और लल्लो चप्पो की बातें करने लगे, हमारा भाग्य उदय हुआ जो आपके चरण इस द्वार पर आए। आप हमारे पूज्य देवता हो, आपको कौन सा मुँह दिखावें, मुँह में तो कालिख लगी हुई है, किंतु क्या करे, लड़का अभागा कपूत है, नहीं तो आपसे क्यों मुँह छिपाना पड़ता। ईश्वर निसंतान चाहे रख दे, पर ऐसी संतान ना दे। आप देखेंगे वंशीधर जी को कितना ज़्यादा विरोध अपने घर में ईमानदारी के लिए सहन करना पड़ रहा है। अलोपदीन ने कहा, नहीं भाई साहब, ऐसा ना कहिए। मुंशी जी ने चकित होकर कहा, ऐसी संतान को और क्या कहूँ। अलोपदीन ने वात्सल्यपूर्ण स्वर में कहा, कुल तिलक और पुरुषों की कीर्ति उज्जवल करने वाले संसार में ऐसे कितने धर्मपरायण मनुष्य है जो धर्म पर अपना सब कुछ अर्पण कर सके। पंडित अलोपीदीन ने वंशीधर से कहा, दरोगा जी, इसे खुशामद ना समझिए, खुशामद करने के लिए मुझे इतना कष्ट उठाने की जरूरत न थी। उस रात को आपने अधिकार बल से मुझे अपनी हिरासत में लिया था, किंतु आज मैं स्वेच्छा से आपकी हिरासत में हूँ। मैंने हजारों रईस और अमीर देखे, हजारों उच्च पदाधिकारियों से काम पड़ा, किंतु मुझे परास्त किया तो आपने। आप देखेंगे कि पंडित अलोपीदीन का, और यहाँ से ही हम कह सकते हैं मुंशी प्रेमचंद जी ने आदर्शो उन्मुख यथार्थवाद का प्रयोग किया है कि अभी तक हम यथार्थ पे कहानी को पढ़ रहे थे और लास्ट में हम देखेंगे पंडित अलोपीदीन का हृदय कैसे परिवर्तन होता है। ठीक है, तो यहाँ पे देखेंगे, मैंने सबको अपना और अपने धन का गुलाम बनाकर छोड़ दिया, मुझे आज्ञा दीजिए कि आपसे कुछ विनय करूं। वंशीधर ने अलोपीदीन को आते देखा तो उठकर सत्कार किया, किंतु स्वाभिमान सहित। समझ गए कि इस यह महाशय मुझे लज्जित और जलाने आए हैं। क्षमा प्रार्थना कर चेष्टा नहीं की, वरन उन्हें अपने पिता की यह ठकुर सुहाती की बात असहनीय सी प्रतीत हुई। पर पंडित जी की बातें सुनी तो मन की मैल मिट गई। पंडित जी की ओर उड़ती हुई दृष्टि से देखा, सद्भाव झलक रहा था। गर्व ने अब लज्जा के सामने सिर झुका दिया। शर्माते हुए बोले, यह आपकी उदारता है जो ऐसा कहते हैं, मुझसे जो कुछ अविनय हुआ उसे क्षमा कीजिए। मैं धर्म की भेड़ी में जकड़ा हुआ था, नहीं तो वैसे मैं आपका दास हूँ, जो आज्ञा होगी वह मेरे सिर माथे पर। तो आप ये देखेंगे विद्यार्थियों कि किस प्रकार से अपने स्वाभिमान को भी बचाया उन्होंने, ईमानदारी को भी बचाया, और किस प्रकार से पंडित अलोपीदीन का हृदय भी इनके अच्छे नेक कार्य से परिवर्तन हुआ। अलोपीदीन ने विनीत भाव से कहा, नदी तट पर आपने मेरी प्रार्थना स्वीकार नहीं की थी, किंतु आज स्वीकार करनी पड़ेगी। वंशीधर बोले, मैं इस योग्य हूँ, किंतु जो कुछ सेवा मुझसे हो सकती है उसमें त्रुटि न होगी। अलोपीदीन ने एक स्टाम्प निकाला, लगा हुआ पत्र निकाला और उसे वंशीधर के सामने रखकर बोले, इस पद को स्वीकार कीजिए और अपने हस्ताक्षर कर दीजिए। मैं ब्राह्मण हूँ, जब तक यह सवाल पूरा न कीजिएगा द्वार से न हटूँगा।
मुंशी वंशीधर ने उस कागज़ को पढ़ा तो कृतज्ञता से आँखों में आँसू भर आए। पंडित अलोपीदीन ने अपन उनको अपनी सारी जायदाद का स्थायी मैनेजर नियुक्त किया था। छः हज़ार वार्षिक वेतन के अतिरिक्त रोज़ाना खर्च अलग, सवारी के लिए घोड़े अलग, रहने को बंगला, नौकर चाकर सब मुफ़्त। कंपित स्वर में बोले, पंडित जी, मुझमें इतना सामर्थ्य नहीं है कि आपकी उदारता की प्रशंसा कर सकूँ, किंतु मैं ऐसे उच्च पद के योग्य नहीं। अभी भी देख रहे हो आप विद्यार्थियों कि मुंशी वंशीधर जी अभी भी कह रहे हैं कि मैं मुंशी बनने के काबिल नहीं हूँ। आप देखेंगे एक विद्वान व्यक्ति हमेशा अपने गुणों के कारण झुका हुआ रहता है। अलोपीदीन हंसकर बोले, मुझे इस समय एक अयोग्य मनुष्य की ही ज़रूरत है, क्योंकि अलोपीदीन जी तो अब डिसाइड करके आ चुके थे कि उनको मुंशी वंशीधर को ही लेना है अपना मैनेजर। वंशीधर ने गंभीर भाव से कहा, यो मैं आपका दास हूँ, आप जैसे कीर्तिवान सज्जन पुरुष की सेवा करने में मेरे सौभाग्य की बात है, किंतु मुझमें न विद्या है, न बुद्धि है, न वह स्वभाव है जो इन त्रुटियों की पूर्ति कर देता है। ऐसे महान कार्य के लिए एक बड़े मर्मज्ञ अनुभवी मनुष्य की जरूरत है। अलोपीदीन ने कलमदान से कलम निकाली और उसे वंशीधर के हाथ में देकर बोले, ना मुझे विद्वता की चाह है, न अनुभव की मर्मज्ञता की, न कार्य कुशलता की। आप देखोगे कि ईमानदारी के सामने व्यक्ति के बाकी सारे गुण क्या हो गए, गौण हो गए, छोटे हो गए। इन गुणों के महत्व का परिचय खूब पा चुका हूँ। सौभाग्य और सुअवसर ने मुझे वह मोती दे दिया है जिसके सामने योग्यता और विद्वता की चमक फीकी पड़ जाए। तो वह मोती कौन है? स्वयं वंशीधर जी। यह कलम लीजिए, अधिक सोच विचार न कीजिए, दस्तखत कर दीजिए। परमात्मा से यही प्रार्थना है कि वह आपको सदैव एक नदी के किनारे वाला बेमुरोवत उद्दंड कठोर लेकिन कैसा बनाए रखे, धर्मनिष्ठ दारोगा बनाए रखे। वंशीधर की आँखें डबडबा गई। हृदय के संकुचित पात्र में इतना एहसान न समा सका। एक बार फिर पंडित जी की ओर भक्ति और श्रद्धा की दृष्टि से देखा और कांपते हुए हाथों से मैनेजरी के कागज पर हस्ताक्षर कर दिए। अलोपीदीन ने प्रफुल्लित होकर उन्हें गले लगा लिया। तो आप देखेंगे किस प्रकार से यथार्थवाद पर, किस प्रकार से धर्म की जीत धन पर हो जाती है। ये कुछ प्रश्न है विद्यार्थियों, इनको आप ज़रूर आज हल कीजिएगा, क्योंकि ये हल करेंगे तभी आप थोड़ा सा समझ पाएंगे। I think आपको नमक का दारोगा कहानी पढ़ाने का तरीका भी अच्छा लगा होगा और आपने एक एक लाइन को अच्छे से इंजॉय भी किया होगा। यदि आप pgt, tgt या एसएसटी से तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारी वीडियो को शेयर ज़रूर कर दें। आप अपने स्टेटस पर ज़रूर लगाएं ताकि बाकी बच्चों को भी इसका आनंद मिल सके। और यदि कक्षा 11 के ये बच्चे ये वीडियो को देख रहे हैं तो आप अपने पाठ को इस वीडियो के माध्यम से अच्छे से तैयार कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ अच्छे के साथ, कुछ नए के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।